सभी दोस्तों का नमस्कार। Mantra Jadibuti gyan चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, कल पार्ट वन हमने बनाया था वीडियो में कि इलाज कैसे किया जाए। अब आज जो है ये दूसरा पार्ट है। दूसरे पार्ट में एक भाई ने कमेंट भी किया था कि मैदे को ताकतवर बनाने का कोई नुस्खा बताएँ, और ये पूछा था कुछ लोगों ने कि क्या जिगर मसाने की गर्मी की दवा के साथ साथ इसको खा खाया जा सकता है। तो हाँ, जिगर मसाने की गर्मी की दवा के साथ जो है इस नुस्खे को भी खाया जा सकता है। अब मैदे का काम हमारा क्या होता है, जैसे मान लीजिए जो हम खाना खाते हैं, खाना खाते हैं तो जो भी खाना है, जब हम खाना चबाते हैं तो हमारे खाना चबाने के साथ साथ हमारे मुंह में जो लार बनती है वो लार ही जो है हमारे मैदे में जाती है, पेट में। उसमें जाने के बाद वो लार के साथ जब जाती है तो वो लार ही जो है हमारे खाने को पचाना शुरू करती है। फिर आगे खाना हमारा आंतों में जाता है, उसके बाद जो ही प्रक्रिया है आगे होती है वही पूरा फिर जो है जाकर रस बनता है, रस रक्त ये सब चीज़ें बनती हैं। और बहुत से लोगों की जो है भूख भी मर जाती है, और जब भूख नहीं लगेगी तो खाना खाएंगे नहीं, पाचन तंत्र मजबूत नहीं होगा, मैदा मजबूत नहीं होगा तो खाना भी बेकार है। तो ये नुस्खा मैं बता रहा हूँ मैदे को ताकतवर बनाने का। और बहुत से लोग ज़्यादा दवाइयाँ खा लेते हैं, ज़्यादा मुगल्लिज़ दवाइयाँ खाते खाते, सालम मिश्री ये सब चीज़ें ज़्यादा मुगल्लिज़ दवा खाते खाते भी उनका जो है मैदा कमज़ोर हो जाता है, आंतें भी कमज़ोर हो जाती हैं। तो ऐसे में दूसरे स्टेप में इलाज यही करना है कि आपको अपने मैदे को ताकतवर बनाना है, पाचन तंत्र मजबूत बनाना है। जैसे आपने मान लीजिए जिगर मसाने की गर्मी की दवा खा ली, अब गर्मी तो आपकी निकल गई लीवर में जो है, तो उसके बाद आपको जब आप आगे दवा कोई खाएंगे ताकत वाली तो उसके लिए तैयार भी होना ज़रूरी है। अब जैसे पेपर आ रहा है, एग्ज़ाम आ रहे हैं, तो उसकी तैयारी करना पड़ता है कि हम उसमें पास हो जाएं। अब डायरेक्ट ही पेपर देने तो पहुंच नहीं जाते हैं। तो उसी तरीके से आगे के स्टेप में इलाज करने के लिए हमारा मैदा, पाचन तंत्र ये सब चीज़ें हमको मजबूत करना पड़ेगा कि जो हम आगे दवाइयाँ खाएं ताकतवर, वो दवा भी जो है हमको हजम हो, इस चीज़ का ध्यान देना है। तो इसके लिए आपको मैदा ताक, ताकतवर बनाना बहुत ज़रूरी है। और इसका फ़ायदा, इस नुस्खे का फ़ायदा, इसमें थोड़ी मेहनत है। और ये नुस्खा मैं भी बनाता हूँ, ये देखिए मैंने बना कर रखा हुआ काफ़ी मात्रा में। उधर मैंने बनाया था कई बार, एक एक किलो दो दो किलो बना बना कर कई लोगों ने ले भी लिया है। तो अब इस नुस्खे में थोड़ी मेहनत है, इससे खुलकर भूख लगेगी। जो दिया मैंने, एक डॉक्टर साहब ने भी मंगवाया था तो उन्होंने अपने पेशेंट को दिया, उन्होंने बहुत तारीफ़ की कि मतलब जो बंदा खाने के लिए तरसता था, मन भी उसका भूख नहीं लगती थी, उसको मन करता था लेकिन भूख उसको नहीं लगती थी खाने के लिए। लेकिन जब उन्होंने चार पाँच दिन खाया इस चूरन को तो चार पाँच दिन में ही उन्होंने बहुत बेहतरीन रिज़ल्ट बताया। कहा कि अब उनको इतनी भूख लगती है कि अब दिन में तीन चार बार वो खाते हैं। और जब कभी गैस बन जाती है, कोई दिक्कत हो जाती है, बहुत से लोगों को गैस बनने की वजह से पेट दर्द होता है, ज़्यादा खा लेते हैं, एसिडिटी हो जाता है तो वो एक चुटकी यही चूरन खा लेते थे, बस उनका दिन पूरा एकदम बढ़िया जाता था। और ये सबसे पहली बात तो ये आपका जब मैदा मजबूत कर देगा, जो खाया पिया है आपका पूरा रस बनना शुरू हो जाएगा। जब रस बनेगा तो आपकी सप्त धातु बनना शुरू हो जाएगी। तो अब इस नुस्खे में आपको क्या लेना है, इसका इसका नाम भी अक्सीर मेदा, पेट को मजबूत करने के लिए। ये कब्ज को भी ठीक करेगा, जैसे मल बहुत से लोगों का बंद कर नहीं आता है तो मल बंद कर इसमें आना शुरू हो जाएगा। अब इस नुस्खे में आपको लेना क्या है, इसमें आपको लेना है नौसादर, शुद्ध किया हुआ नौसादर लेना है, इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। शुद्ध किया हुआ नौसादर और बड़ी पीपल, शुद्ध किया हुआ नौसादर लेना है सौ ग्राम, बड़ी पीपल लेना है पचास ग्राम, लौंग पचास ग्राम, बढ़िया वाली लौंग जिसमें टोपी लगी हुई हो, हट फूल जो लगा हुआ होता है वो पचास ग्राम, काली मिर्च पचास ग्राम, सौंठ पचास ग्राम, अजवाइन पचास ग्राम, काला नमक पचास ग्राम और कचूर। कचूर में आपको मेहनत करना है थोड़ा, कचूर को आपको एक बार में आप ज़्यादा तैयार कर लीजिए। कचूर जैसे आपने अगर पचास ग्राम लिया है तो उसमें ढाई सौ ग्राम मूली का रस आपको डाल देना है किसी घड़े में रखकर, तो ये एक रसायन बन जाएगा। जब घड़े में आप इसको रखेंगे और उसका मुंह बंद कर देना किसी कपड़े से, तो उसको धूप में कहीं रख दें, और बारिश हो तो उस चीज़ का ध्यान देना कि बारिश में हटा लेना है इसको, धूप में रख दें। जब ये रस पंद्रह बीस दिन में जो है सूख जाएगा, अब गर्मी इधर आ रही है, अब गर्मी में तो जल्दी सूख जाएगा। जब रस पूरी तरीके से सूख जाए, अब वो पचास ग्राम के हिसाब से ढाई सौ ग्राम मूली का रस लगेगा। अब आप जितना ज़्यादा कचूर तैयार करना चाहें उतना ज़्यादा कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा भी मत डाल लीजिएगा, जल्दी रस नहीं सूखेगा तो ज़्यादा उससे जो है कीड़े भी इसमें पड़ जाते हैं कचूर में। तो ये जब पूरी तरीके से सूख जाए, पूरा रस ये सोख ले और घड़े में ही सूखे, इस चीज़ का विशेष ध्यान देना है। उसके बाद इसको आप निकाल के रख लें। ये रहेगा आपका तीस ग्राम। अब इस नुस्खे में आप चाहे ज़्यादा बनाना चाहें ज़्यादा बना सकते हैं अपने हिसाब से। और उसके बाद हीरा हींग लेना है आपको तीस ग्राम, दालचीनी तीस ग्राम, नींबू का सत्व तीस ग्राम, पक, पका हुआ गेरू, ये गेरू जो एक खाने वाला आता है, खाने वाला गेरू आता है दूसरा, ये जो गेरू आता है वो दूसरा होता है, पका हुआ गेरू दूसरा होता है, वो जल्दी टूटता नहीं है। और सत अजवाइन दस ग्राम, सत पुदीना दस ग्राम, इतनी चीज़ें आपको ले लेना है। और भूमि आंवला पचास ग्राम, भूमि आंवला पचास ग्राम और अर्क नींबू, इतनी चीज़ें लेकर आपको पीस कर पाउडर बना लेना और नींबू का फिर रस लेना है आपको। अगर जैसे ज़्यादा दिक्कत है लीवर में तो इसमें आप नींबू के रस की भावना दे दीजिए। नींबू का रस डालिए, इसकी घोटाई करिए तो धूप में रख दीजिए। नींबू का रस डालकर जब एक बार नींबू का रस इतना डाल दें कि दवा डूब जाए, थोड़ा ऊपर रहे, ये नींबू का रस पूरी तरीके से सूख जाए, फिर उसके बाद दोबारा नींबू का रस डालना, नींबू का रस फ़िल्टर किया हुआ डालना है, इस चीज़ का विशेष ध्यान दें। फिर उसके बाद तीसरी भावना दे दें। इसी तरीके से तीन भावना देने के बाद इसमें भूमि आंवला के रस की या अर्क की, अब मैं तो अर्क मशीन भी ले रहा हूँ दोस्तों, अर्क मशीन ले रहा हूँ, जितने भी अर्क होंगे, क्योंकि मैं कंपनी के प्रोडक्ट पे भरोसा नहीं करता हूँ, मैं जो चीज़ होता है खुद ही लेता हूँ, इसलिए मैंने तेल निकालने वाली मशीन भी खुद लेकर रखी है, ताकि काम जो हो अपना एकदम सौ परसेंट हो, कंपनी वाली दूसरे के भरोसे बैसाखी के सहारे नहीं रहना चाहिए। तो इतनी चीज़ें लेकर और इसकी भूमि आंवला के अर्क की, अर्क ना मिले तो रस, इसकी भावना दे देना है दो से तीन, और और पावरफुल बनाना है तो तीन भावना दे दीजिए आप एलोवेरा के रस की, बस। उसके बाद एलोवेरा के रस की भावना दे, जब गोली बनने लायक हो तो इसकी गोली काले चने के बराबर बना लेना है, चाहे तो कैप्सूल में भी आप भर सकते हैं। गोली बनाने के बाद सुबह शाम एक एक गोली, सुबह नाश्ते के आधे घंटे बाद एक गोली और रात में सोते समय एक गोली। इससे आप कुछ दिन में ही देखेंगे आप, आपको खुलकर भूख लगने लगेगी, बहुत तगड़ी भूख लगेगी। और जाओ हज़म नहीं होता था खाना, पेट लोगों का भारी भारी लगता था, लीवर कमज़ोर था, तो आपका लीवर उवर सब मजबूत हो जाएगा इससे। इतना फ़ायदा इसका होगा। इसको एक महीने कंटिन्यू खाकर फिर उसके बाद आगे आप जो इलाज करेंगे उसके आगे भी मैं वीडियो बनाऊंगा तो नुस्खा मैं फिर बताऊंगा आगे कि कौन सा नुस्खा इस्तेमाल करना है। तो ये दूसरे स्टेप में हुआ। अगर इस तरीके से आप चलेंगे तो आप ठीक हो जाएंगे। लोग जो भटकते हैं, कहते हैं दस दस साल हमने इलाज किया, तो कारण यही होता है उनको पता नहीं होता है। तो आप अपनी कमी को भी समझें और किस चीज़ में मतलब कब हमको क्या खाना है, इस चीज़ का भी अगर नहीं पता है तो अंधे में हवा में तीर मारने से कुछ नहीं होता है, उल्टा नुकसान होता है। लोग बताते हैं आयुर्वेदिक दवाइयों को नुकसान नहीं होता है, लेकिन अगर गलत मिजाज के हिसाब से, गलत तरीके से, गलत ढंग से, गलत समय पे खाया जाता है तो नुकसान उसका भी होता है। ठीक है दोस्तों, तो इस चीज़ को आप बनाइए और फ़ायदा उठाइए। धन्यवाद।